आज का यह वीडियो भूमि, मृदा, जल, प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन संसाधन पर आधारित वन लाइनर प्रश्नों का सेट है। इसे आप ध्यान से और अंत तक जरूर देखें, क्योंकि ऐसे प्रश्न बहुत कम मिलते हैं। ये सभी प्रश्न आपको प्रधान शिक्षक की तैयारी में सहायता करेंगे। यह पचास प्रश्नों का सेट है। चलिए शुरू करते हैं। जल ग्रह किसे कहा जाता है? तो जल ग्रह पृथ्वी को कहा जाता है। नेक्स्ट, विश्व वन दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व वन दिवस 21 मार्च को मनाया जाता है। सामुदायिक भूमि पर किसका अधिकार होता है? तो सामुदायिक भूमि पर समाज का अधिकार होता है। नेक्स्ट, रेगर मृदा किसे कहते हैं? तो रेगर मृदा काली मृदा को कहते हैं। नेक्स्ट, समय मृदा का गठन और जैव पदार्थ में से कौन सा का, कारक मृदा निर्माण का नहीं है? तो इसमें मृदा का गठन जो है कारक मृदा का निर्माण नहीं करता है। नेक्स्ट, सुखधारी वन की लकड़ियाँ कैसी होती हैं? तो सुखधारी वन की लकड़ियाँ कठोर व मुलायम होती हैं। नेक्स्ट, कौन सी विधि तीव्र ढालों पर मृदा अपरदन को रोकने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होती है? तो समुच्चय रेखीय जुताई की विधि तीव्र ढालों पर मृदा अपरदन को रोकने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होती है। नेक्स्ट, बैताल राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है और वह किस जिले में है? तो बैताल राष्ट्रीय उद्यान झारखंड राज्य का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है और यह लातेहार जिले में है। नेक्स्ट, विश्व की कितनी प्रतिशत भूमि कृषि योग्य है? तो विश्व की 11 परसेंट भूमि कृषि योग्य है। नेक्स्ट, भारत की कितनी प्रतिशत भूमि कृषि योग्य है? तो भारत की 57 परसेंट भूमि कृषि योग्य है। नेक्स्ट, मृदा के निर्माण के कारक कौन है? तो मृदा के निर्माण के कारक जलवायु है। नेक्स्ट, भारत में मृदा कितने प्रकार के हैं? तो भारत में मृदा आठ प्रकार के हैं। जलोढ़, काली, लाल एवं पीली, लेटेराइट, शुष्क, लवण, जैव और वन मृदा। बाद में इन्हें पांच वर्गों में विभाजित किया गया है। अगले भाग में हम इस हम मिट्टी पर चर्चा करेंगे। नेक्स्ट, दक्खन पठार पर कौन सी मृदा पाई जाती है? तो दक्खन पठार पर काली मृदा पाई जाती है। नेक्स्ट, कपास की खेती के लिए कौन सी मृदा उपयुक्त मानी जाती है? तो कपास की खेती के लिए काली मृदा उपयुक्त मानी जाती है। नेक्स्ट, समुच्चय रेखीय जुताई कहाँ की जाती है? तो समुच्चय रेखीय जुताई पर्वतीय ढालों पर की जाती है। नेक्स्ट, रक्षक मेघालय कहाँ लगाई जाती है? तो रक्षक मेखलाएं शुष्क प्रदेश में लगाई जाती हैं। नेक्स्ट, उच्च तापमान और अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में कौन सी मृदा पाई जाती है? तो उच्च तापमान और अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में लेटेराइट मृदा पाई जाती है। नेक्स्ट, सिमलीपाल जीवमंडल नीचे कौन से राज्य में स्थित है? तो सिमलीपाल जीवमंडल नीचे उड़ीसा राज्य में स्थित है।
मयूरभंज उड़ीसा राज्य के मयूरभंज जिले में स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है तथा एक हाथी, इसमें एक हाथी अभ्यारण्य भी है। नेक्स्ट, किस वन में रॉयल बंगाल टाइगर पाया जाता है? तो मैगरा वन में रॉयल बंगाल टाइगर पाया जाता है। यह वन खारे पानी या अर्ध खारे पानी में पाए जाते हैं। नेक्स्ट, रबड़ एवं महोगनी का संबंध किस प्रकार की वनस्पति से है? तो रबड़ एवं महोगनी का संबंध उष्णकटिबंधीय वर्षा वन से है। भारत में यह वन पश्चिमी घाटों और असम में पाए जाते हैं। नेक्स्ट, सिनकोना के वृक्ष कितनी वर्षा वाले क्षेत्र में पाए जाते हैं? तो सिनकोना के वृक्ष 100 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्र में पाए जाते हैं। नेक्स्ट, भारत के कौन से जीवमंडल नीचे विश्व के जीवमंडल नीचे में निश्चयों के लिए बनाए गए हैं? तो ये नंदा देवी और मन्नार की खाड़ी जीवमंडल नीचे विश्व के जीवमंडल नीचों के लिए बनाए गए हैं। यह समुद्री जैव विविधता के लिए एक गर्म स्थान है। नेक्स्ट, तिब्बती जंगली गधे का दूसरा नाम क्या है? तो तिब्बती जंगली गधे का दूसरा नाम कियांग है। नेक्स्ट, काजीरंगा, मानस, पंचमढ़ी, सुंदरवन में से कौन सा क्षेत्र जैव आरक्षित नहीं है? तो कंचन काजीरंगा का क्षेत्र जैव आरक्षित नहीं है। नेक्स्ट, सुंदरवन किस राज्य में स्थित है? तो सुंदरवन पश्चिम बंगाल में स्थित है। नेक्स्ट, भारत के किस क्षेत्र में प्रवासी पक्षी पाए जाते हैं? तो भारत के आर्द्र भूमि वाले क्षेत्र में प्रवासी पक्षी पाए जाते हैं। नेक्स्ट, कौन से वृक्ष की शाखाएं समान अपवाद प्रतिरूप प्रणाली को दर्शाता है? तो द्रुमुख द्रुमाकृतिक द्रुमाकृतिक वृक्ष की शाखाएं समान अपवाद प्रतिरूप प्रणाली को दर्शाता है। नेक्स्ट, स्थल और जल में निवास करने वाले प्राणी को क्या कहते हैं? तो स्थल और जल में निवास करने वाले प्राणी को उभयचर कहा जाता है। नेक्स्ट, मानव हस्तक्षेप या बाधा से सर्वदा मुक्त वनस्पति क्या कहलाता है? तो मानव हस्तक्षेप या बाधा से सर्वदा मुक्त वनस्पति को अक्षत वनस्पति कहा जाता है। नेक्स्ट, किस राज्य में वनों का क्षेत्रफल सबसे अधिक है? तो नागालैंड में वनों का क्षेत्रफल सबसे अधिक है। नेक्स्ट, जैव और जीवाणु प्रति प्रतिरोध वनस्पति कौन है? तो जैव और जीवाणु रहित प्रतिरोध वनस्पति नीम को कहा जाता है। नेक्स्ट, एशियाई शेरों का प्राकृतिक प्राकृतिक वास स्थल गिर राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? तो एशियाई शेरों का प्राकृतिक वास स्थल गिर राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में स्थित है। नेक्स्ट, वह वनस्पति जो मूल रूप से भारतीय है उसे क्या कहते हैं? तो जो मूल रूप से भारतीय है उसे हम देशज वनस्पति कहते हैं।
भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा किस देश के साथ लगी है? तो भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा बांग्लादेश के साथ लगी है। नेक्स्ट, भारत की स्थलीय सीमा कितने देशों से लगी है? भारत की स्थलीय सीमा सात देशों से लगी है। नेक्स्ट, भारत का सियाचिन हिमनद किस क्षेत्र, हिमनद क्षेत्र किस नाम से जाना जाता है? तो भारत का सियाचिन हिमनद क्षेत्र सफेद पानी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, पृथ्वी की चुंबकीय रेखा कहाँ से गुजरती है? तो पृथ्वी की चुंबकीय रेखा त्रिवेंद्रम से गुजरती है। आपको यह वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो लाइक एवं सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में कितने, भारत के कितने राज्यों में समुद्र तट है? तो भारत के नौ राज्यों में समुद्र तट है। नेक्स्ट, पार्सन पॉइंट, ला ही चिंग, पिगमेलियन पॉइंट इनको किस नाम से जाना जाता है? तो पार्सन पॉइंट, ला ही चिंग, पिगमेलियन पॉइंट इनको हम इंदिरा पॉइंट के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट, शिवालिक का निचला भाग क्या कहलाता है? तो शिवालिक का निचला भाग भाबर कहलाता है। नेक्स्ट, पश्चिम भारत में कौन सा पर्वत स्थित है? तो पश्चिम भारत में अरावली पर्वत स्थित है। नेक्स्ट, वर्तमान भारत में भारत का कौन सा स्थान सफेद पानी के नाम से जाना जाता है? तो वर्तमान भारत में सियाचिन जो है सफेद पानी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, बंगाल की खाड़ी में बने चक्रवातों की सामान्य दिशा क्या होती है? तो बंगाल की खाड़ी में बने चक्रवातों की सामान्य दिशा उत्तर से पश्चिम दिशा की ओर होती है। नेक्स्ट, काल बैसाखी क्या है? तो काल बैसाखी एक चक्रवाती तूफान है। नेक्स्ट, इलायची तथा काजू की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त होती है? तो इलायची तथा काजू की खेती के लिए काली मिट्टी उपयुक्त होती है। नेक्स्ट, भारत में हरित क्रांति की शुरुआत किस वर्ष हुई? तो भारत में हरित क्रांति की शुरुआत वर्ष 1966 से 1967 के बीच में हुई। नेक्स्ट, नाभि नाभचिक और नामरूप कोयला क्षेत्र भारत के किस राज्य में स्थित है? तो नाभचिक और नामरूप कोयला क्षेत्र भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। नेक्स्ट, उत्तर भारत का मैनचेस्टर किस शहर को कहा जाता है? उत्तर भारत का मैनचेस्टर कानपुर शहर को कहा जाता है। नेक्स्ट, वर्ष 1906 में भारत में फास्फोट फास्फेट उर्वरक का पहला कारखाना कहाँ स्थापित किया गया? तो भारत में फास्फेट उर्वरक का पहला कारखाना तमिलनाडु के रानीपेट में स्थापित किया गया। नेक्स्ट, भारत के संविधान में कृषि किस सूची का विषय है? तो भारत के संविधान में कृषि राज्य सूची का विषय है। ऐसे और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब एवं लाइक जरूर कीजिएगा।